नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका all in one study channel में। आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Painkiller medicine यानी कि दर्द के दवाई के बारे में और समझेंगे कि किस शरीर के दर्द में कौन से Painkiller medicine का इस्तेमाल किया जाता है। शरीर के सभी दर्द की मेडिसिन देखेंगे। हमारे शरीर में बहुत तरह के दर्द होते हैं, जैसे पेट दर्द यानी कि stomach pain, chest pain, period pain, swelling pain, जख्म और घाव या चोट लगने के वजह से भी दर्द होता है, ऑर्गन पेन और आर्थराइटिस में भी पेन होता है। इस वीडियो को देखने के बाद सेल्फ ट्रीटमेंट नहीं करें, यह वीडियो केवल मेडिकल नॉलेज के लिए बनाया गया है। तो चलिए समझते हैं कौन से दर्द में किस Painkiller medicine दिया जाता है। नंबर वन है Zerodol P और Zerodol SP. बॉडी में जब भी स्वेलिंग, इन्फ्लामेशन, जख्म, घाव या इंजुरी के वजह से दर्द होता है, तब उस कंडीशन में Zerodol P का इस्तेमाल किया जाता है। इस टैबलेट में Aceclofenac 100 मिलीग्राम और paracetamol 325 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में आता है। डोज की बात करें तो इस टैबलेट का इस्तेमाल दिन में दो बार किया जा सकता है, सुबह और शाम। इसके कुछ side effects भी हैं जैसे नोसिया, वॉमिटिंग, डायरिया, डिजीनेस। वहीं Zerodol SP का इस्तेमाल सीवियर पेन को रिड्यूस करने के लिए होता है, जैसे सर्जरी होने के बाद का पेन। Zerodol SP पेन को भी रिड्यूस करता है और साथ साथ वाउंड हीलिंग में भी हेल्प करता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, इसी तरह के मेडिकल नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दूसरे नंबर पे Ketorol DT, दांतों की दर्द में दी जाने वाली सबसे फेमस Painkiller medicine है कीटोरोलैक। डेंटल डॉक्टर इसका खूब इस्तेमाल करते हैं पेन को रिड्यूस करने के लिए अदर एंटीबायोटिक के साथ। Ketorolac tablet 10 mg के स्ट्रेंथ में आता है। Ketorolac tablet मार्केट में Ketorol DT के नाम से मिल जाता है। इसका डोज की बात करें तो ये टैबलेट 10 mg दिया जा सकता है जब ज़रूरत हो। कीटोरोलैक का कुछ साइड इफेक्ट जैसे नोसिया, वॉमिटिंग, डिजीनेस, गैस और हेडेक जैसे side effects होते हैं। टीथ पेन में कीटोरोलैक के अलावा oxalgin DP का भी खूब इस्तेमाल होता है। तीसरे नंबर पे बात करते हैं सबसे कॉमन होने वाली दर्द का यानी कि हेडेक, सिर दर्द, माइल्ड टू मॉडरेट हेडेक के लिए सेरिडोन टैबलेट का use किया जाता है। सेरिडन टैबलेट बहुत हाई फास्ट काम करती है, पाँच मिनट के अंदर अंदर सिर दर्द ठीक हो जाता है। सेरिडन लेने के बाद सेरिडन टैबलेट का इस्तेमाल ज़रूरत होने पर इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि दिन में दो बार सर दर्द होने पे। सेरिडन टैबलेट का side effect allergic reaction, tachycardia, itching और स्किन रैश जैसे side effects होते हैं।
बेसिकली सिर दर्द यानी हेडेक में सेरेडिन टैबलेट या फिर उसके जगह combiflam का इस्तेमाल किया जाता है। Period pain period pain और मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स जो बहुत से फीमेल में पीरियड के दौरान होता है, उसको ठीक करने के लिए sumo टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है या फिर Zerodol P टैबलेट का भी इस्तेमाल किया जाता है। ये टैबलेट बीडी यानी दिन में दो बार लिया जाता है। sumo टैबलेट में निमेसुलाइड और पैरासिटामोल का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। नोसिया, वॉमिटिंग और एलर्जिक रिएक्शन जैसे कुछ side effects होते हैं sumo टैबलेट का। स्टमक पेन, अब बात करते हैं स्टमक पेन यानी पेट दर्द में दी जाने वाली Painkiller medicine. स्टमक में बहुत सारे ऑर्गन होता है जिसके वजह से स्टमक में बहुत तरह के दर्द होता है। अनपच के कारण पेट दर्द होता है तो उस कंडीशन में एंटासिड सिरप जैसे पैंटोप्राजोल दिया जाता है, जिससे एसिडिटी और अनपच ठीक हो जाता है और उसके साथ नॉर्मल Painkiller medicine जैसे Aceclofenac और पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन दिया जाता है, जिससे पेट दर्द ठीक हो जाता है। लेकिन पेट दर्द के केस में डाइसाइक्लोमीन हाइड्रोक्लोराइड और मेफेनेमिक एसिड टैबलेट का कॉम्बिनेशन इस्तेमाल किया जाता है, जिससे स्टमक पेन और स्टमक क्रैम्प्स ठीक हो जाता है। नोसिया, वॉमिटिंग और हार्टबर्न जैसे इसके कुछ side effects है। ऑर्गन पेन, ऑर्गन जैसे kidney pain, urinary bladder pain, liver pain में ड्रोटावेरिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इस टैबलेट को मार्केट में ड्रोटिन के नाम से खरीद सकते हैं। ड्रोटिन टैबलेट दिन में दो बार इस्तेमाल किया जाता है। इंडाइजेशन, हार्टबर्न, हेडेक और वॉमिटिंग जैसे इसके कुछ side effects होते हैं। Bone joint pain, rheumatoid arthritis, bone joint pain और आर्थराइटिस के कंडीशन में etoricoxib tablet का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इसका डोज 90 मिलीग्राम होता है और ये टैबलेट दिन में दो बार इस्तेमाल किया जाता है। डिजीनेस, हेडेक और कॉन्स्टिपेशन जैसे इसका side effects होते हैं। pregabaline capsule, pregabaline capsule का इस्तेमाल नर्व पेन को रिड्यूस करने के लिए किया जाता है। इसका डोज 50 मिलीग्राम होता है। इस टैबलेट को दिन में तीन बार इस्तेमाल किया जाता है। कोल्ड स्वेट, नॉइजी ब्रीदिंग और कॉफ जैसे इसके कुछ side effects होते हैं। दोस्तों, उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.